सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल पर। चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करने के दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप चैनल में नए आए तो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो। लाल कलर का आपको बटन दिख रहा होगा, उसमें क्लिक कीजिए, साथ में बेल को दबाना ना भूलिएगा। आप हमारा टेलीग्राम, ट्विटर और इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हो, सभी के लिंक आपको नीचे मिल जाएंगे। दोस्तों बात करते हैं alok industries क्या करे स्टॉक के ऊपर, ठीक है। Alok industry latest news, Alok industry share price today, इसमें आपको क्या करना चाहिए। एक कमेंट आया था नीचे, कमेंट मैंने रीड किया, काफ़ी अच्छा लगा मुझे, तो मुझे लगा कि इसके ऊपर एक छोटा सा वीडियो बनाया था, पाँच या सात मिनट का ये वीडियो होगा। टाइम होगा तो आपको पूरा वीडियो देख लेना, चार्ट के माध्यम से शेयर करूँगा, ठीक है। इसका टेक्निकल व्यू और long term view भी शेयर करूँगा फंडामेंटल एनालिसिस के माध्यम से। तो पहले मंथली चार्ट का हम एनालिसिस कर लेते हैं कि क्या हुआ मंथली चार्ट में। तो दोस्तों मंथली चार्ट में आपको क्लियर देखने को मिल सकता है हुआ था अप्रैल के आसपास, और स्टॉक में एक अच्छा खासा बूम देखने को मिला, रॉकेट हो गया स्टॉक, ठीक है। और मेरे हिसाब से इसने सेवेंटी टू रुपीज़ का हाई लगाया है और सत्तर और पचहत्तर के प्राइस के आसपास काफ़ी बड़े नंबर पे गेम खेला गया है रिटेल के साथ, ठीक है। मतलब रिटेल पब्लिक को वहाँ फंसाया गया है। अब पर्सनली अगर मैं बोलूँ तो सेवेंटी फाइव और सत्तर का जो लेवल है वो मुझे लगता है कि कुछ सालों के लिए, कुछ सालों के लिए नहीं आने वाला है। कुछ सालों के लिए मतलब नेक्स्ट पाँच साल के लिए एटलीस्ट नहीं आने वाला है, ठीक है। उसका कुछ रीज़न होंगे। रीज़न दोस्तों ये है कि अगर अगर आप वीकली चार्ट देखते हो उसका और डेली चार्ट देखते हो, तो मैं आपको पहले डेली चार्ट दिखा देता हूँ, ठीक है। एक सेकेंड, इसको पॉज करता हूँ, एक से, एक सेकेंड है। जी हाँ दोस्तों, मैंने डेली चार्ट खोला हुआ है। दोस्तों देख सकते हो ये जो आपको कैंडल दिख रही है, इस कैंडल का अगर आप वॉल्यूम देखोगे, ये कैंडल दोस्तों ये रहा, ठीक है, और इसका वॉल्यूम अगर आप देखोगे तो हंड्रेड मिलियन के पार वॉल्यूम था। इस एक सिंगल कैंडल के दिन हंड्रेड मिलियन शेयर ट्रेड किए गए थे, हंड्रेड मिलियन। तो ये काफ़ी बड़ा नंबर है। इसी वजह से कह रहा हूँ ये स्टॉक डेफिनेटली नहीं आने वाला है इस प्राइस में तो, ठीक है। बहुत साल लग जाएंगे, पचास साल, पचास साल तो मैं गलती से माफ़ी चाहना, पचास साल ज़्यादा बोल दिया। नेक्स्ट पाँच साल तो मुझे नहीं लग रहा कि स्टॉक ये आपका पचास रुपये से ऊपर जाने वाला है। अगर चले जाता है तो भाई बहुत बढ़िया हो जाएगा, लेकिन मुझे पर्सनली लग रहा है कि नहीं जाएगा, ठीक है। आप नीचे कमेंट करके मुझे बता सकते हो अपने विचार कि ये जाएगा नहीं जाएगा, और आपने स्टॉक को कितने कितने प्राइस में इसको होल्ड करा हुआ है, ठीक है। बहुत सारे लोग होंगे मेरे ख्याल से जिन्होंने शायद पचास के ऊपर इसको बाय किया होगा। अगर आपने पचास के ऊपर बाय किया है तो नीचे नीचे कमेंट करके बताओ कि हाँ आपने बाय किया है, ठीक है। तो डेली चार्ट मैंने आपको दिखा दिया। बाकी डेली चार्ट में अगर मैं आपको थोड़ा इसका व्यू बता देता हूँ, ठीक है। और मुझे लग रहा है इसका जो शॉर्ट टर्म व्यू है वो बेरिश होने वाला है, मतलब स्टॉक नीचे की तरफ गिरने वाला है, बहुत बुरी तरीके से गिरने वाला है। क्यों? देखिए दोस्तों प्राइस एक्शन समझिए, थोड़ा चार्ट के माध्यम से प्राइस एक्शन समझा रहा हूँ, शायद आपको स्क्रीन थोड़ी विजिबल नहीं होगी, उसके लिए माफ़ी चाहूँगा, ठीक है। देखिए दोस्तों मैं आपको प्राइस एक्शन समझाता हूँ।
ये ऊपर गया, ठीक है, एक सपोर्ट लिया, नीचे आया, ऊपर गया, इसको आप मान लीजिए एक एच वन मान लीजिए, नीचे आया, ऊपर गया, नीचे आया, ऊपर गया, नीचे आया। अगर आपको कुछ यहाँ पर पैटर्न दिख रहा है, मैंने ये ड्रॉ कर दी लाइन, अब आपको पैटर्न दिख रहा होगा कि एच टू बना, ये एच थ्री बना, मतलब ये जो हाई है कभी भी ब्रेक नहीं हो पाया। अगर इसको इस बार अगर ये हाई ब्रेक कर देता तो मैं बोलता स्टॉक रॉकेट हो जाता, लेकिन अगर आप ध्यान से देखोगे दोस्तों ये ये लगातार लोअर हाइज बना रहा है, ठीक है, लोअर हाइज बना रहा है। तो अगर आप इसको इसको ऐसे ड्रॉ करना चाहो, एक ट्रेंड लाइन बनती है, ये लो, ठीक है, ये एक ट्रेंड लाइन बन गई। तो डेफिनेटली ये दोबारा से अगर ऊपर जाता है तो इसको टेस्ट करके लाइन को, ठीक है, अगर इस ये जो निकल के आता है बाईस तेईस रुपये के आसपास, डेफिनेटली इसको सेल कर देना एक बाउंस में, ठीक है। और, और अगर इस स्टॉक ने ये एक पूरा एक रेंज बन चुकी है, ठीक है, बॉक्स बन चुका है, इस बॉक्स के नीचे क्लोज कर दिया, स्टॉक की लग जाएगी लंका, ठीक है, ये आप बहुत बुरी तरीके से गिर जाएगा। तो मैं आपको सलाह दूंगा कि अब जो उसमें बाउंस आएगा, ठीक है, इसमें एग्जिट कर देना इस प्राइस के आसपास। अगर आपने हाल फिलहाल के दिनों में बाई किए हैं, ठीक है, तो डेफिनेटली स्टॉक को अपने रडार से सेल के लिए बनाओ पोजीशंस में अब, ठीक है। सेल के लिए मतलब अगर आपने होल्ड करने की सोच रहे हो तो भाई भूल कर भी स्टॉक को बाय नहीं करना alok industries को, ठीक है, alok industries को बाय नहीं करना है। तो दोस्तों alok industries को बाय नहीं करना है बिल्कुल भी, ठीक है। डेफिनेटली फिर ये अगर ये ब्रेक कर देता है रेंज तो ये डेफिनेटली आपको इस प्रक, इस यहाँ के लेवल दिखा सकता है। ये लेवल निकल के आता है दस रुपये का, तो आ, तो नेक्स्ट Target मेरा जो alok industries का होगा दस रुपये का होगा। तो भाई अगर आप सोच रहे हो, प्लानिंग कर रहे हो स्टॉक को इस प्राइस में बाय करने की, तो भाई कृपा करके बाय मत करना। अभी इसमें कोई मुझे नहीं दिख रहा है कि मोमेंटम किसको बाय करके चलना चाहिए, डेफिनेटली स्टॉक को सेल करके चलना चाहिए। अगर आप प्लानिंग कर रहे थे बाय करने की तो भाई ये वीडियो आपके लिए है, तो इस वीडियो को शेयर कर देना, ठीक है। फेसबुक में, टेलीग्राम में जहाँ आप शेयर कर सकते हो वहाँ शेयर कर दो। अभी बता रहा हूँ, अभी आपको संकेत दे रहा हूँ, स्टॉक को बाय बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है भाई। एक बार इसके फंडामेंटल देख लेते हैं कि भाई फंडामेंटल पे क्या सुधार आया है जो स्टॉक इतना रॉकेट हो गया, तो एक बार फंडामेंटल देख लो। तो दोस्तों बात कर लेते हैं alok industries के फंडामेंटल एनालिसिस की। दोस्तों मार्केट कैप इस स्टॉक का काफ़ी अच्छा है, दस करोड़ के ऊपर का मार्केट कैप है, राइट। करंट प्राइस चल रहा है बीस रुपये, आपको पता है, इकसठ का हाई है और लो है तीन रुपये का।
ठीक है। तो इकसठ और तीन को अगर आप इसका भी अगर आप फिफ्टी परसेंट निकालते हो तो जो ये स्टॉक डेफिनेटली उस प्राइस में आ सकता है। इकसठ और तीन होता है आपका पैंसठ, पैंसठ को डिवाइड करो दो रुपये से, मतलब फिफ्टी परसेंट निकालोगे इसका, तो डेफिनेटली फिफ्टी परसेंट तक तो तक ये प्राइस रिट्रेसमेंट ले सकता था, जो निकल गया था तीस रुपये, और वह तीस रुपये तक आ भी गया। अब ये तीस रुपये से नीचे भी इसने क्लोज़ कर दिया है। बात को समझो, आपको अगर कुछ नहीं आता ना तो आप सिंपल तरीका, एक देसी तरीका है, आप क्या करो, साल भर का हाई और लो चेक करो कितना है, हाई को प्लस करो और लो को प्लस करो, डिवाइड करो दो से, एक निकल के आएगा फिफ्टी परसेंट उसका रेशियो। वो फिफ्टी परसेंट डेफिनेटली उस प्राइस के, अगर आपको कभी सो, सोच रहे हो कि विचार कर रहे हो कि मैं स्टॉक को बाय करके चलूँ, तो उस फिफ्टी परसेंट के आसपास स्टॉक को बाय करो, उससे पहले बाय मत करो, ठीक है। तो ये एक तरीका है सिंपल स्टॉक को बाय करने का, ठीक है। कोई भी स्टॉक ले लो, उसका हाई लो देखो, ठीक है, फिफ्टी परसेंट निकालो और उसी फिफ्टी परसेंट में बिड डाल दो और बाय कर लो आंखें बंद करके, अगर आपको कुछ नहीं आता है तो। ये सिंपल स्ट्रेटजी फॉलो करो अगर आपको कुछ नहीं आता है, ना आपको कैंडल के बारे में पता है, ना आपको मूविंग एवरेज के बारे में पता है, ना आपको फंडामेंटल एनालिसिस के बारे में पता है, ना आपको टेक्निकल चार्ट के बारे में पता है, ना पैटर्न के बारे में पता है। आप सिंपल ये तरीका अप्लाई करो, आपको अच्छा खासा long term में मुनाफा हो सकता है। ये इंट्राडे नहीं है, ये स्विंग ट्रेडिंग बोल सकते हो, long term इन्वेस्टमेंट में यूज़ करना सिर्फ इस तरीके को, ठीक है। और दोस्तों देख सकते हो बुक के वैल्यू के हिसाब से माइनस दिखा रहा है, माइनस थर्टी टू, काफ़ी घटिया, समझ पा रहे हो। मतलब कि ये जो प्राइस चल रहा है ये ओवर वैल्यूड है बुक्स के अकॉर्डिंग। बुक्स में कुछ नहीं है, मतलब बुक्स में ना इसके बाद प्रोजेक्ट्स है ना कुछ है, नेगेटिव है, समझ पा रहे हो। तो काफ़ी बड़ा नंबर है ये, डेफिनेटली यहाँ से भी बहुत गिर सकता है स्टॉक, गिर सकता है बहुत, ध्यान रखो। और क्या देख लेते हैं स्टॉक नीचे चलता हूँ, प्रॉफिट देख लेते हैं भाई। ये क्वार्टरली प्रॉफिट खोल रखे मैंने, तो क्वार्टरली प्रॉफिट दोस्तों देख सकते हो यार इसको, कभी इसको प्रॉफिट होता है कभी इसको लॉस होता है, मतलब क्या चल रहा है स्टॉक में, इसमें कुछ ना कुछ भैया घपला है, मत करो स्टॉक में भैया, ये पूरा गैम्बल हो रहा है इसमें। क्योंकि देखिए इसमें इसको दस करोड़ का, दस हज़ार करोड़ का माइनस आया लॉस, इसमें प्रॉफिट हो गया, ये सब क्या चल रहा है, ठीक है। तो भाई डेफिनेटली स्टॉक को अपने रडार से हटाओ, ये घटिया स्टॉक है यार। इसमें बस आपको ना मूव्स का फ़ायदा उठा के पैसा कमाना था और वो कमा लिया लोगों ने जिसने कमाना था। अब आपको इसमें फंसाया जा रहा है मेरे हिसाब से भाई, इसमें एग्जिट करो। बाकी देख सकते हो प्रमोटर की होल्डिंग अभी भी स्टॉक में है, ठीक है भाई, सेवेंटी फाइव परसेंट अभी भी होल्डिंग है, लेकिन भाई ये सेवेंटी फाइव परसेंट कब दस परसेंट में आ जाए पता नहीं चलेगा। तो भाई एक काम करो, जितना हो सके स्टॉक को एग्जिट करो, और अगर आपको बाय करना है स्टॉक को तो भाई दस रुपये के लेवल में अगर आपको दिखता है स्टॉक, तब स्टॉक को बाय करना। ये स्टॉक दस रुपये के लेवल में बाय करने के लिए सबसे बेस्ट स्टॉक होगा, ठीक है। दस रुपये से पहले स्टॉक को भूल कर भी एवरेज आउट मत करना। अगर स्टॉक ने बीस रुपये के नीचे क्लोजिंग कर दी, स्टॉक आराम से फिर दस रुपये आ जाएगा, ध्यान रख लेना, ठीक है। और दस रुपये में ही आपको बाय करना है और दस रुपये से आपको आराम से ये बीस रुपये का Target दिखा देगा, ठीक है भाई। तो मेरे ये alok industries का छोटा सा रिव्यू था, आशा करता हूँ आपको समझ आ गया होगा। समझ आ गया तो भाई क्या करना आपको बताइए, वीडियो को शेयर कर दो, लाइक कर दो, कमेंट कर दो और सब्सक्राइब करने ला करना तो नहीं करना तो मिलते हैं फिर। चलो बाय बाय, गुड नाइट।